आज हर क्षेत्र में लगातार बढ़ती प्रतिसपर्धा है। इस बात से हम सब परिचित हैं। देश में हर साल मेडिकल एंट्रेंस के लिए 25 लाग, इंजिनेरिंग के लिए 12 लाग और UPSC के लिए 10 लाग शात्र एक्जाम देते हैं। ऐसी प्रतिसपर्धा में सफलता सिर्फ अच्छी तयारी से ही नहीं मिलेगी। बच्चों में कुछ खास गुड़ विकसित करने होंगे स्कूल के शुरुवाती दिनों से ही। बच्चों को अपने कॉंपेटिशन का दाइरा बढ़ाने के लिए अभ्यस्त करना होगा। ताकि वे खुद को सिर्फ क्लास या स्कूल के स्तर पर नहीं बलकी डिस्ट्रिक्ट, स्टेट या रीजनल स्तर पर परक सकें। अपने मजबूत और कमजोर पक्ष को समझें और एक्जाम के दौरान आने वाली स्ट्रेस और टेंशन को मैनेज करना सीखें। यह संभव होगा कॉंपेटिटिव एक्जाम की प्रक्रिया से गुजर कर ही। ऐसे एक्जाम का एक्स्पोजर लेकर ही। हिंदुस्तान उलम्पियाड अपनी स्थापना के दसवे साल में लाया है एक नया प्रारूप जहां आपका बच्चा पांच सब्जेक्स में हिस्सा लेकर बन सकता है विनर। डिस्ट्रिक्ट, स्टेट या क्षेत्री इस्तर पर। विनर्स के लिए है करोडों के लगभग 12 हजारे नाम्द। और सारवजनिक मंचो पर सम्मानित होने का मौका। भारत के सबसे प्रतिष्टत अकबार में कवरेच पाने का मौका। और ये प्रतियोगिता खुली है कक्षा एक से कक्षा बार्वी तक के सभी बच्चों के लिए। अपने बच्चे को इस में भाग लेने के लिए प्रोच साहित करें। बच्चा कॉंपुटिटिव एक्जाम की प्रक्रिया से गुजरेगा अपनी क्षमतां को पहचानेगा। डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और क्षेत्र में वो कहां टिकता है ये जानेगा। अन्य विनर्स से प्रेण ना पाएगा। और अगर इनाम जीता, तो क्षेत्र में एक नई पहचान पाएगा। इन सबसे आपके बच्चे में पैदा होगी प्रतिस्पर्धा की एक ऐसी भावना, जो रखेगी उसे मेडिकल, लौ, एंजिनेरिंग, चार्टिद अकाउंटिंसी और UPSC जैसी कॉंपुटिटिव एक् पावना.